Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history की सीरीज़ में लास्ट क्लास तक में हम लोगों ने देख रखा था साइमन कमीशन के बारे में, और साइमन कमीशन के बाद में किस तरीके से नेहरू रिपोर्ट आती है और नेहरू रिपोर्ट के बाद में अल्टीमेटली लाहौर सेशन आता है, जहां पर जो हमारी रिवॉल्यूशनरी पीपल हैं, जो इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के लिए जो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, जो नेताजी लोग हैं, इन लोगों ने अपना जो ऑब्जेक्टिव था वो कंप्लीट इंडिपेंडेंस बना दिया था। और इस कंप्लीट इंडिपेंडेंस के नाम पर अल्टीमेटली 1930 में 26 जनवरी 1930 में जा कर के इन लोगों ने जो इंडियन फ्लैग है वो फॉल किया था, झंडा फहराया था। और इस तरीके से फिर अल्टीमेटली ये पूर्ण स्वाधीनता या फिर कह लीजिए कि पूर्ण स्वतंत्रता के लिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए फ़ाइट करना शुरू कर दिए थे। इसी सेंस में फिर आगे हम लोग बढ़ेंगे और हम लोग बातें करेंगे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बारे में। अब देखिए, हम लोगों ने एक चीज़ देख रखा था लास्ट क्लास में कि जब 1929 में, एक काम करते हैं, एक पेज ले लेते हैं, यस, हम लोगों ने देख रखा था कि 1929 में, इनफैक्ट 1928 में जब नेहरू रिपोर्ट आई थी, इस, इस नेहरू रिपोर्ट में जो कांग्रेस के कुछ लोग थे जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, इन लोगों ने कहा कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस की ओर अब आगे बढ़ना चाहिए। तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस की डिमांड की गई थी और इस कंप्लीट इंडिपेंडेंस के नाम पर, इस कंप्लीट इंडिपेंडेंस के नाम पर अल्टीमेटली जो कांग्रेस थी उसमें जब गांधी जी ने देखा कि यार यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, तो इस चक्कर में गांधी जी ने फिर यहाँ पर कहा कि चलो ठीक है, एक साल का समय दिया जाएगा, 1 ईयर का टाइम दिया जाएगा, और अगर ये लोग डोमिनियन स्टेटस वाला जो डिमांड है अगर मांग लेते हैं तब तो ठीक है, और अगर नहीं मानते हैं तो एक साल के बाद में हम लोग फिर कंप्लीट इंडिपेंडेंस की ओर में आगे बढ़ेंगे। तो इस कंप्लीट इंडिपेंडेंस की शुरुआत करने के लिए गांधी जी, जैसे ही एक साल होता है वैसे ही गांधी जी ऑब्वियसली कुछ ना कुछ इनको ग्राउंड चाहिए ही चाहिए, तो इन्होंने ग्राउंड लिया था Salt Satyagraha का। Salt Satyagraha लिया ग्राउंड, एक तरीका जिसके थ्रू अब डिमांड हो गई थी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की। और इस तरीके से Salt Satyagraha या फिर जो आपका सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट है या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसकी शुरुआत होती है। 1930 में होता क्या है, यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप देखें। 1930 में अहमदाबाद में साबरमती आश्रम के पास में ही कांग्रेस की समिट होती है। तो अहमदाबाद में समिट होती है, कांग्रेस समिट, ठीक है, और यहीं साबरमती आश्रम के पास में होती है समिट। और अल्टीमेटली इस समिट में फिर जो सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट है इसको लॉन्च कर दिया जाता है। कहा जाता है कि चलो ठीक है, ये अब हम लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन करेंगे। इस सीडीएम के लॉन्च करने के लिए ऑब्वियस ही बात है पहले कुछ वार्निंग देनी पड़ेगी। तो वार्निंग के नाम पर गांधी जी ने कहा कि हमारी कुछ डिमांड है और ये डिमांड इन्होंने कुछ 11 डिमांड के नाम से जानी जाती है, 11 पॉइंट्स के नाम से जानी जाती है गांधी जी के, और ये दी गई थी ब्रिटिशर को। ये कहा गया था कि अगर आप इन 11 डिमांड्स को मान लेते हैं then it is okay, अगर आप नहीं मानते हैं तो हमें मजबूरन वश सीडीएम का सहारा लेना पड़ेगा, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट का सहारा लेना पड़ेगा, या फिर Salt Satyagraha का जब आप, अ, सहारा लेना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आखिर में ये जो 11 demands हैं वो 11 demands हैं कौन-कौन सी। सबसे पहली डिमांड के बारे में बात किया जाए, इन्होंने कहा कि जो आर्मी और एडमिनिस्ट्रेशन में आप एक्स्ट्रा ये जो खर्चा किए जा रहे हैं, इस खर्चे को आप 50% से रिड्यूस करिए, 50% से आप रिडक्शन करिए, 50% से आप रिड्यूस करिए। ये पहली चीज़ कही गई थी। दूसरी चीज़ कही गई कि जो लिकर है, जो शराब है, उस पर कंप्लीट बैन होनी चाहिए, तो ये कंप्लीट बैन होनी चाहिए। इसके अलावा जो नारकोटिक्स है, इस पे भी, नारकोटिक्स पर भी कंप्लीट बैन होना चाहिए, क्योंकि ये सब जो है हमारे सोसाइटी को ख़राब कर रहा है, तो ये कंप्लीट बैन हो जाना चाहिए। चौथी चीज़ इन लोगों ने बोली कि जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको फ्री करिए, पॉलिटिकल प्रिजनर्स जितने भी हैं इनको फ्री किया जाना चाहिए। अच्छा, ऑब्वियसली यहाँ पर नॉन जो वायलेंट एक्टिविटी में थे वही लोगों के बारे में बात हो रही है। इसके अलावा ये कहा गया कि इंडियंस को भी अब आर्म्स लाइसेंस दीजिए। अब सारे लोग जो है लाइसेंस लेके घूम रहे हैं, आर्म्स लेके घूम रहे हैं, तो इंडियन को भी लाइसेंस लीजिए और ये लोग सेल्फ डिफेंस के लिए या फिर सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए यूज़ कर सकेंगे, ये कहा गया। ऑब्वियस सी बात है, कोई मानेगा नहीं, लेकिन फिर भी ये तरीका तो होगा ही। इसके अलावा एक्सचेंज रेट ऑफ रूपी जो लगातार गिरते जा रही थी, उसको भी कहा गया था कि आप इसे भी सही करिए, इसे भी इम्प्रूव करिए, एक्सचेंज रेट ऑफ रूपी को लेकर के। फिर ये कहा गया कि जो लैंड टैक्स है, जो भूमि कर है, लैंड टैक्स है, इसे 50% से आपको रिड्यूस करना होगा, क्योंकि हमारे जो किसान भाई लोग हैं इनको दिक्कत हो रही है, तो ये रिडक्शन करने के लिए बहुत बोली गई। इसके अलावा ये कहा गया कि जो आपकी ये सॉल्ट टैक्स आप लगा के रखे हुए हैं ये फ्री होना चाहिए, ये टैक्स फ्री होनी चाहिए, इस पर कोई भी टैक्स नहीं लगनी चाहिए। नवी चीज़ उन्होंने बोली कि जो नारकोटिक्स, खैर नारकोटिक्स के बारे में तो हम लोगों ने बात कर ही लिया है। इसके अलावा ये कहा गया था कि जो इंडियन कोस्ट है वो इंडियन शिप्स के लिए केवल होनी चाहिए, Indian coast only for Indian ship, ये कही गई थी। इसके अलावा टेंथ पॉइंट बोला गया, क्या पॉइंट बोला गया था टेंथ पॉइंट? ये बोला गया था कि जो स्पाई है या जो पब्लिक्स हैं, ठीक है, स्पाई है या फिर जो सॉरी पुलिस है, इन दोनों पर पब्लिक का कंट्रोल होना चाहिए, इंडियन पीपल का कंट्रोल होना चाहिए, और यहाँ पर उल्टा चीज़ होती थी। इसके अलावा ये कहा गया कि जो भी फॉरेन क्लोथ्स हैं, जो बाहरी कपड़े हैं, इन फॉरेन क्लोथ के हम लोग बायकॉट कर सकेंगे और इनको इनको जो है इन पर प्रोटेक्शन टैक्स लगाएंगे। तो आप इस पर प्रोटेक्शन टैक्स लगाएंगे। अब प्रोटेक्शन किसका करना है? प्रोटेक्शन करना है इंडियन गुड्स का। तो इंडियन जो आइटम है उसको बचाने के लिए आपको यहाँ पर एक काउंटर वेलिंग टैक्स लगाना पड़ेगा, या फिर इसी को बोल सकते हैं इंडियन प्रोटेक्टिव टैक्स लगाना पड़ेगा। तो ये कुछ 11 पॉइंट्स बोले गए थे हमारे गांधी जी के द्वारा, और ये कहा गया कि अगर इसे आप नहीं एक्सेप्ट करते हैं तो हमें मजबूरन वश सीडीएम का सहारा लेना पड़ेगा। और खैर this is very obvious thing, और इनफैक्ट गांधी जी को भी पता था कि ये चीज़ जो है कोई भी एक्सेप्ट नहीं करने वाला है, और इस तरीके से इन लोगों ने सीडीएम की शुरुआत कर दी थी। सीडीएम की जो शुरुआत की गई थी वो की गई थी 12 मार्च, this is 12 March, 12 मार्च 1930 को शुरुआत की गई थी। और इस तरीके से यहाँ पर 78 फॉलोअर के साथ में, अठहत्तर, 78 फॉलोअर्स के साथ में दांडी मार्च स्टार्ट कर दी गई थी। तो this is Dandi march start कर दी गई थी। अब इस दांडी मार्च की जो शुरुआत की गई थी वो मतलब 241 माइल की दूरी थी और ये 25 दिन में कवर किया गया था, 25 डेज़ में। और इस दौरान में रघुपति राघव राजा राम, रघुपति राघव राजा राम, इसी का हमेशा चैंटिंग चलता रहता था, राघव राजा राम। ये कौन लिखा है इसे? इसे लिखा गया है विष्णु दिगंबर के द्वारा। तो this is Vishnu Digambar, तो ये ध्यान रखिएगा because this is important, ये इम्पॉर्टेंट है आपके लिए, तो इसलिए ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे अगर बात किया जाए तो ये जो दांडी मार्च था, कई लोगों ने इसको तरह-तरह की बातें बताई थी, मतलब इसको बहुत ही एक बड़ा इवेंट बताया था। जैसे कि जो सुभाष चंद्र बोस ने, इन्होंने कहा कि देखिए जिस तरीके से नेपोलियन ने मार्च किया था एल्बो से पेरिस के लिए, वैसे ही, अ, जो हमारे गांधी जी हैं ये भी मार्च कर रहे हैं। इसके अलावा प्रफुल्ल चंद्र ने भी इसी तरीके से बताया था, तो this is Prafulla Chandra. तो इन दोनों लोगों ने अल्टीमेटली इसे बहुत ही हिस्टोरिक बताया था और ये कहा था कि ये बहुत ही हिस्टोरिक डे है जब हमारी इस तरीके से चीज़ें हो रही हैं। अल्टीमेटली गांधी जी हमारे पहुंचते हैं, आ, आ, नमक बनाते हैं और इस तरीके से जो नमक कानून है, जो सॉल्ट, टैक्स है, उसको जो है, आ, तोड़ देते हैं और तोड़ने के बाद में अल्टीमेटली इनको फिर अरेस्ट कर लिया जाता है। अरेस्ट करने के बाद में इनको लेकर के जाया जाता है येरावदा जेल। तो येरावदा जेल में लेकर के जाते हैं। अब यहाँ पर जो सीडीएम का जो अभी तक एक तरीके से लीडरशिप की जा रही थी वो हमारे गांधी जी के द्वारा की जाती थी। गांधी जी फिर अरेस्ट होते हैं तो फिर कौन करता है? तो गांधी जी के अरेस्ट होने के बाद में अब्बास तैयब जी करते हैं, ये ध्यान रखिएगा, अब्बास तैयब जी करते हैं। और अब्बास तैयब जी जब गिरफ्तार हो जाते हैं तो कौन करता है? तो करते हैं सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू करती हैं। और इन्हीं सरोजनी नायडू के ही के ही नेतृत्व में, के ही लीडरशिप में धारसना कांड हुआ था। तो this is Dharsana event. अब ये धारसना इवेंट क्या है इसके बारे में फटाफट देख लेते हैं। सीडीएम अपने जोर शोर पर चल रहा था।
फिलहाल अगर गांधी जी के बारे में बात करें तो इनकी तो अरेस्ट बहुत ही जल्दी हो गई थी, लेकिन इनके अरेस्ट के बाद में अल्टीमेटली अब्बास तैयब जी, इन्होंने भी काफ़ी अच्छा रोल प्ले किया था हमारे इस सीडीएम में। इनके ही टाइम पर अलग अलग पार्ट ऑफ द नेशन में अलग अलग जगहों पर काफ़ी ज़्यादा सीडीएम को लेकर के धूम मची थी। जैसे कि अगर तमिलनाडु में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर हमारे सी राजगोपालाचारी साहब थे, सी राजगोपालाचारी, इन्होंने भी क्या है मार्च किया था और इनकी जो मार्च थी वो ऑब्वियसली साउथ इंडिया की मार्च थी। इन्होंने तिरुचेनगोंड आश्रम, तो this is Tiruchengode आश्रम, यहाँ से तिरुच तिरुचिरापल्ली या फिर जो आपकी ये वेदारण्यम तक है, वेदारण्यम, यहाँ तक इन्होंने मार्च किया था। ये दोनों नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, इस पर क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। इसके अलावा अगर बात करें नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के लिए, तो जो North West Frontier Territory of India है, यहाँ पे थे खान अब्दुल गफ्फार खान, जिनके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया है। तो खान अब्दुल गफ्फार खान थे, जिन्हें एकनाथ भी बोलते हैं, खान अब्दुल, अच्छा ठीक है, अब्दुल छूट गया है, कोई बात नहीं, जिन्हें हम लोग रेड शर्ट भी बोलते हैं। ये इन्होंने क्या किया था कि पश्तो लैंग्वेज में, पश्तो लैंग्वेज में एक पश, पख्तून, this is Pakhtun magazine निकाली थी और इस पख्तून मैगजीन के थ्रू इन्होंने जो Salt Satyagraha है उसको स्प्रेड किया था और एक तरीके से अगेंस्ट जो ब्रिटिश है उसके बारे में लिखना शुरू कर दिया था। और इस कारण से जो हमारे खान अब्दुल गफ्फार खान, इनको कई सारे टाइटल मिल गई। टाइटल के नाम पे जैसे कि फ़ख्र ए अखबा, फ़ख्र ए अफ़गान, तो this is फ़ख्र ए अफ़गान। इसके अलावा टाइटल मिली शेर ए अफ़गान, तो शेर ए अफ़गान। ये सारे टाइटल्स अगेन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बादशाह खां बोला गया था, बादशाह खां बोला गया था, ठीक है। और इन लोगों ने, इनफैक्ट पख्तून पीपल ने गांधी जी को भी एक टाइटल दिया और टाइटल दिया गया मलंग बाबा, तो this is मलंग बाबा, ये टाइटल दिया गया था गांधी जी को नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के लोगों के द्वारा, पख्तून पीपल के द्वारा। इसी तरीके से नॉर्थ ईस्ट में भी एक मोमेंट स्टार्ट हो गया था, ये स्टार्ट हुआ था मणिपुर नागालैंड के पास में, मणिपुर, मणिपुर, एक सेकेंड यार, ठीक है, मणिपुर और नागालैंड के पास में। लेकिन शुरुआत में जब ये मोमेंट स्टार्ट हुआ था तो ये एक रिलीजियस मोमेंट था, ये एक रिलीजियस मोमेंट था जिसे हम लोग बोलते हैं जेलिया, जेलिया ले रंग मोमेंट, जेलिया रंग मोमेंट स्टार्ट हुआ था और ये यदुनाथ के द्वारा स्टार्ट किया गया था। This is Yadunath के द्वारा स्टार्ट किया गया था। हालांकि ये आगे जा करके रिलीजियस से बदल करके Salt Satyagraha में बदल गया था, Salt Satyagraha में। और यहाँ पर जो यदुनाथ जी हैं, इन्हीं, इन्हीं की या तो ये मतलब इन्हीं की रिलेटिव रहती हैं, कुछ बुक्स में डॉटर बोला गया, कुछ बुक्स में अलग-अलग रिलेटिव बताया गया, खैर इसमें हमें मतलब नहीं है।
इसके बाद से गैडिल्यू, गैडिल्यू जो है वो पार्टिसिपेट कर लेते हैं। गैडिल्यू एक तरीके से कह लीजिए कि लीडरशिप लीडिंग रोल में आ जाती हैं और इस तरीके से इनको फिर तुरंत के तुरंत जो है ब्रिटिश के द्वारा भी अरेस्ट कर लिया जाता है। और अरेस्ट करने के बाद जब इंडिया आज़ाद हो जाएगा, इंडिपेंडेंट इंडिया हो जाएगा, तो उसके बाद से इनको फिर फ्री किया जाता है। जवाहरलाल नेहरू इनको फ्री करते हैं और ये नियर अबाउट 17 ईयर्स जेल में रहती हैं अपने यंग लाइफ, मतलब कि जब ये जवान थी 20-22 ईयर की एज की थी तभी इनकी जेल हो गई थी। तो इन्होंने क्या है कि जो अपनी यंग एज है वो जेल में बिताई थी और इस कारण से इन्होंने जवाहरलाल नेहरू ने इन्हें एक टाइटल दिया था और वो टाइटल दिया गया था रानी, और तब से ये Rani Gadilieu के नाम से जानी जाती हैं। तो ये अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है और इस तरीके से चीज़ें हुई थी। अल्टीमेटली होता क्या है कि जब हमारे अब्बास तैयब जी के बाद, अब्बास तैयब जी के बाद जब इनकी गिरफ्तारी हो जाती है तो फिर इसके बाद से सरोजनी नायडू लीड करना शुरू कर देती हैं। सरोजनी नायडू के लीडरशिप में एक इवेंट होती है जिसको हम लोग बोलते हैं धारसना इवेंट। धारसना इवेंट हुआ था। ये अपने आप में बहुत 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 बड़ा इवेंट था क्योंकि इसे मैक्स मूलर ने भी कवर किया था, सॉरी वेब मूलर ने कवर किया था और वेब मूलर के कवर करने के बाद में ये वर्ल्ड वाइड इसकी चर्चा हो गई थी। तो ये वर्ल्ड वाइड फैल गया था कि इतनी बड़ी घटना कर दी गई है। घटना क्या थी? घटना ये थी कि बॉम्बे में एक फैक्ट्री थी धारसना, धारसना के पास में ही एक फैक्ट्री थी और यहाँ पर अगेन जो है वो सॉल्ट बनाया जाता था। तो हमारी सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू अपने 25,000 फॉलोअर के साथ में चली गई थी। कहाँ पर? धारसना, इसी फैक्ट्री के पास में यहीं पर चली गई थी, अटैक कर दी थी। सरोजनी नायडू के साथ में कुछ और लोग भी थे, जैसे कि इमाम साहब थे, तो this is इमाम साहब, ये भी इन्हें हेल्प करने के लिए गए थे। और गांधी जी के लड़के मनीलाल गांधी गए थे, तो this is Manilal Gandhi. और इन लोगों के साथ में करीब करीब 25,000 फॉलोअर्स थे। यहाँ पर आने के बाद में जो ब्रिटिशर थे उन लोगों ने इनके ऊपर में कार्रवाई किया और इनके ऊपर में जो डंडे से मारना होता है तो वो किया गया था। तो इनके ऊपर में जो है एक तरीके से कह लीजिए कि वॉयलेंस किया गया था। और इस वॉयलेंस को अगेन जो है एक बड़े इवेंट के रूप में देखा जाता है। मैक्स जो वेब मूलर थे इन्होंने कवर किया था और इस तरीके से ये धारसना इवेंट हुआ था जो कि अपने आप में बहुत बड़ा मूवमेंट है। हम लोग बात करें अगर इस सीडीएम के बारे में तो सीडीएम को देखिए किसने किसने सपोर्ट किया था, नाम से पता चल रहा है इनफैक्ट कांग्रेस तो सपोर्ट कर ही रही है। कांग्रेस के साथ साथ यहाँ पर वुमेन का भी पार्टिसिपेशन बहुत ही हाई लेवल पे हुआ था। तो ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है वुमेन का पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा कब हुआ था, तो वुमेन का पार्टिसिपेशन इस टाइम सीडीएम के दौरान में बहुत ज़्यादा हुआ था। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसका, इसको बायकॉट किसने किया था, तो इसको बायकॉट करने वाले थे मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग ने इसे जो है वो बायकॉट किया था, ठीक है, मुस्लिम लीग ने बायकॉट किया था, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इसके अलावा छोटे-छोटे और भी कई सारे इवेंट हुए थे। अब ये कई सारे इवेंट में जैसे कि अगर बात किया जाए, कहाँ लिखा जाए, एक काम करते हैं यहीं पर इरेज करके लिख लेते हैं, ठीक है, एक सेकेंड।
यस, अब देखिए यहाँ पर छोटे मोटे और भी कई सारे इवेंट चल रहे थे। इस छोटे मोटे इवेंट में जैसे कि बिहार में, this is Bihar में ये बोला गया कि अब हम टैक्स नहीं पे करेंगे, नो टैक्स पेमेंट। ये एक कैंपेन चल गई थी कि कोई भी टैक्स पे नहीं करेगा ब्रिटिशर को। इसके अलावा छतरपुर, this is Chhatarpur और बुंदेलखंड में, छतरपुर और बुंदेलखंड में यहाँ पर डाकू मंगल सिंह थे जो बेसिकली Salt Satyagraha को आगे बढ़ा रहे थे। तो this is डाकू मंगल सिंह, ठीक है, बड़ा ही अच्छा नाम है। इसके अलावा अगर बात करें मध्य प्रांत में यानी कि एमपी में, महाराष्ट्र में और कर्नाटक में यहाँ पर फॉरेस्ट सत्याग्रह स्टार्ट हो गई थी। तो this is forest satyagraha. Salt Satyagraha के दौरान में ये सब छोटे छोटे इवेंट्स हैं जो बेसिकली स्टार्ट कर दिए गए थे, फॉरेस्ट सत्याग्रह स्टार्ट कर दिए गए थे। इसके अलावा बच्चों की जो चिल्ड्रन थे इन लोगों ने अपनी एक वानर सेना बना ली थी। तो this is वानर सेना। वानर का मतलब वही जो मंकी होते हैं ना, उनकी एक सेना बना ली गई थी इस तरीके से। और जो लड़कियां थीं गर्ल्स, इन लोगों ने अपनी एक मजेरी सेना बना ली थी। तो this is मजेरी सेना। दोनों याद रखिएगा, अगेन इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो ये थी बेसिकली पूरी सीडीएम मोमेंट के बारे में, सीडीएम में क्या कुछ हुआ था उसके बारे में हम लोगों ने डिटेल में चर्चा कर ली है। तो इसके बारे में अगर आगे देखा जाए तो वन सेकेंड यहाँ पर पढ़ लेते हैं सबसे पहले कंटेंट को। तो Salt Satyagraha है, यहाँ पर Salt Satyagraha 1930 में स्टार्ट होती है। इस सत्याग्रह एक मास सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, महात्मा गांधी के द्वारा इनिशिएट किया गया था सॉल्ट टैक्स को इम्पोज करने के लिए। यहाँ पर इनके पास में बहुत सारे लोग थे, कई लोग जो है बेसिकली स्टार्ट किए थे साबरमती आश्रम से 12 मार्च 1930 को दांडी से स्टार्ट किया गया था और इन्होंने क्या है सॉल्ट प्रोड्यूस करके सॉल्ट टैक्स को फिर ब्रेक कर दिया था। बैकग्राउंड के बारे में अगर बात किया जाए तो 1930 तक जो कांग्रेस पार्टी थी इन्होंने पूर्ण स्वराज जो है वो डिक्लेयर कर दिया था और ये अपना एम बना लिया गया था। 26 जनवरी को पूर्ण स्वराज डे ये मनाया जाना शुरू हो गया था और इस तरीके से गांधी जी ने भी अपना एक प्लान बना रखा था और ये कहा था कि सॉल्ट टैक्स के नाम पर हम लोग एक काम करेंगे, गवर्नमेंट को डिफाइंस करेंगे, गवर्नमेंट को जो है वो रोकेंगे। Some members of Congress were skeptical of the choice and other Indians and the British dismissed the choice of, uh, this, uh, salt with dioxin. उस समय का जो वायसराय था Lord Irwin, he was hardly perturbed by the threat of salt, uh, this protest and the government did nothing to prevent the salt march from taking places. क्योंकि अपने आप में बहुत ही लार्ज स्केल पे बहुत मास था तो किसी ने कुछ किया नहीं था। इनफैक्ट सबने जो होता है पहले शुरू में इग्नोर किया था। But Gandhi choice of using salt was nothing. अब देखिए यहाँ पर सॉल्ट को क्यों इन्होंने चूज़ किया था। सॉल्ट का मतलब ये था एक आम आदमी, this is common man, ना तो इसका किसी जाति से कोई मतलब था, ना तो किसी धर्म से मतलब था। तो ये कॉमन मैन की बातें थी, एक आम आदमी की बातें थी कि आम आदमी के लिए हम लोग जो है वो फाइट कर रहे हैं।
तो ये किया गया था। It was very commodity required by all the people. तो Indians had been making salt from sea water free of cost until 1882। बाद में सॉल्ट टैक्स ला दिया गया था जिसके बेसिस पे ये लोग काम नहीं कर सकते थे। बाकी इसके डिटेल के बारे में बताया गया जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे अगर बात किया जाए तो कोर्स क्या थी दांडी मार्च की। पहले लॉर्ड इरविन को बता दिया गया था कि देखो भाई ऐसा है, हमारे 11 पॉइंट्स हैं, अगर उसको आप नहीं मानेंगे तो हम लोग Salt Satyagraha करेंगे। फिर अल्टीमेटली ग्रुप बना लिया जाता है साबरमती आश्रम में और फिर विलेजेस ऑफ द, uh, गुजरात को लेकर के वॉक कर दिया जाता है। On reaching the coastal village of Dandi, he would make salt from sea water, thereby breaking the Salt Act. Gandhi started march as planned with eighty followers. हालांकि देखिए अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग लिखा गया है, कहीं पे 78 लिखा गया है, कहीं पर 80 है, लेकिन आप लोग याद रखेंगे क्या, आप लोग याद रखेंगे 78, क्योंकि एनसीईआरटी में भी यही मेंशन है, तो आप लोग 78 ही याद करेंगे। They were given strict instruction to not to resort any kind of violence, कहीं पर भी कोई वॉयलेंस वगैरह नहीं करना रहेगा, ये ज़रूरी है, ठीक है। थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो होता है वो साबरमती आश्रम से निकल पड़े थे और इस हिस्टोरिक इवेंट को लेकर के। At the end of every day Gandhi would address thousands of people and attack the government in his speeches. Gandhi talk to foreign journalist and wrote articles for newspaper. और इस तरीके से जो होता है इंडियन नेशनल, जो ये इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट है, ये वर्ल्ड मीडिया में भी छा गया था और इस तरीके से गांधी जी का भी नाम हो रहा था। तो सरोजनी नायडू अल्टीमेटली जो होता है इन्होंने भी ज्वाइन किया था। Every day more and more people joined him and on fifth April 1930 Dandi पहुंच गए और यहाँ पर 50,000 लोगों के पार्टिसिपेशन के बाद में अल्टीमेटली 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने सॉल्ट लॉ ब्रेक कर दिया था और इस तरीके से सॉल्ट को बना दिया गया था। इफेक्ट क्या निकला, गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया और 60 में इनके करीब 60,000 लोगों को भी अरेस्ट कर लिया गया था। तो there was wide spread CDM carried out by the people apart from salt tax. अब बाकी अनपॉपुलर टैक्स लॉज को भी लेकर के, जैसे फॉरेस्ट लॉ, चौकीदारी लॉ, लैंड टैक्स, इन सबको लेकर के भी यही सत्याग्रह आगे बढ़ गया था। Government try to suppress the movement, लेकिन कांग्रेस पार्टी को डिक्लेयर कर दिया गया था और इस तरीके से सत्याग्रहियों को आगे जाने से रोका गया था। लेकिन जो आगे बढ़ चुका था तो वो तो बढ़ ही चुका था। There were some incident of violence in Calcutta and Karachi. ये ध्यान रखिएगा, कुछ वायलेंस की एक्टिविटीज़ हुई थी, लेकिन गांधी जी ने इस बार नहीं रोका था। गांधी जी की पिछली बार बहुत जो है, अ, गड़बड़ हो गई थी, उनकी छवि जो है, उनकी इमेज जो है वो गिर गई थी। तो इस बार उन्होंने कहा थोड़ा मोड़ा होगा तो छोड़ो जाने तो हम इग्नोर कर देंगे। सी राजगोपालाचारी ने इसी तरीके से साउथ कोस्ट में जो त्रिची है वहाँ से वेदारण्यम तक इन्होंने सॉल्ट मार्च किया था, इनको भी फिर अरेस्ट कर लिया गया था। के केलप्पन के बारे में बात करें तो केलप्पन ने भी इसी तरीके से मालाबार रीजन में जो है वो मार्च किया था। This is also important, Kelappan को लेकर के आप ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इससे रेस किया जा सकता है। इसके अलावा पख्तून में बात करें, पेशावर में बात करें तो यहाँ पर खान अब्दुल गफ्फार खान थे जिन्होंने इस मूवमेंट को आगे बढ़ाया था।
ये लोग जो है सत्याग्रहियों को ट्रेन कर रहे थे और इस तरीके से यहाँ पर चीज़ें की जा रही थी। थाउजेंड्स ऑफ वुमेन ने भी पार्टिसिपेट यहाँ पर किया था। फॉरेन क्लोथ को बाइकआउट किया गया था। अल्टीमेटली सरोजिनी नायडू के आ, मतलब लीडरशिप में यहाँ पर धारसना एक सॉल्ट वर्क भी हो गया था मई 21, 1930 के दौरान में। और यहाँ पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया था और इस तरीके से ब्रूटल अटैक किया गया था, कई लोग मर गए थे और एक इंटरनेशनल मीडिया का एक खबर बन गया था। British government was shaken by the movement. Also, its non-violent nature made it difficult them to suppress it violently. The movement had three main effects. It pushed Indian freedom struggle into the limelight in the Western media. It brought a lot of people, including women and depressed class, directly in touch with the freedom movement. और इस तरीके से जो नॉन वायलेंट सत्याग्रह था फिर से वो एक टूल बन गया था हमारे गांधी जी का। गांधी जी अल्टीमेटली 1931 में रिलीज़ किए जाते हैं और ये लॉर्ड इरविन से जाकर के मिल जाते हैं और अल्टीमेटली इनको सीडीएम एंड करने के लिए मनाया जाता है। एक्चुअल में होता क्या है, यहाँ पर फिर से ध्यान दीजिएगा। अब ब्रिटिशर के ऊपर में भी एक दबाव बन रहा था कि अब हमें एक नया एक्ट लेकर के आना है, क्योंकि देखिए 1919 एक्ट का रिव्यू करा दिया गया था कई लोगों के द्वारा, जैसे कि मुड्डीमान कमेटी एक बना करके पहले रिव्यू कराई गई थी, फिर उसके बाद से साइमन कमीशन भी आ गया था। तो साइमन कमीशन के रिव्यू के बाद में अब ये समझ में आ गया था कि बिना कांग्रेस के, बिना कांग्रेस के हम लोग मतलब जो ब्रिटिशर हैं वो कुछ नहीं कर सकते हैं। और दूसरी ओर सीडीएम अपने चरम पर आ चुका था। तो अंत में हार मान करके लॉर्ड इरविन ने कहा कि ऐसा है, गांधी जी को वापस निकालो और उनसे अपील किया जाएगा टू एंड द सीडीएम, और इनको मनाना है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए, क्योंकि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो होती है ये डिमांड थी जो सत्याग्रही थे, मतलब कि स्वराजिस्ट थे, जो इलेक्शन हुआ था उसी दौरान में। अल्टीमेटली गांधी और इरविन के बीच में एक दोनों को एक टेबल पे लेकर आया जाता है ताकि दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो सके, और इस तरीके से जो होता है मीडिया ने अटेंशन लिया था। As per Gandhi Irwin pact the CDM movement would be ended and Indians in return would be allowed to make salt for domestic use. Irwin ने ये भी एग्री किया कि जो भी अरेस्टेड इंडियंस हैं उनको जो है हम लोग, अ, मतलब छोड़ देंगे, एंड, अ, गांधी जी को बोला गया कि आप सेकेंड राउंड टेबल में भी पार्टिसिपेट करेंगे। तो इस तरीके से चीज़ें हुई थी। फर्स्ट राउंड टेबल में अगर बात किया जाए, जो फर्स्ट आरटीसी था, फर्स्ट आरटीसी में गांधी जी जेल में थे। इनफैक्ट कांग्रेस के बहुत सारे लीडर्स जो है वो जेल में ही थे। इसके ड्रॉबैक क्या है? This movement did not procure any major concession from the government. Muslim League का जो सपोर्ट था वो बहुत ही लिमिटेड था, तो कुछ खास हम लोग यहाँ से निकाल नहीं पाए थे। लेकिन हाँ, यहाँ से एक चीज़ निकल के आई थी, unity in the people again, unity आ गई थी। और ब्रिटिश को हम लोगों ने एक थ्रेट पहुँचा दिया था, एक डर पहुँचा दिया था कि अगर हमें एक आम आदमी को अगर आप भड़काएंगे तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो और इसी वजह से Salt Satyagraha किया गया था, जो एक आम आदमियों का एक हक था, आम आदमियों की एक चीज़ें थी कह सकते हैं आप, ठीक है। इसके अलावा देखिए कुछ और भी इवेंट्स हुए थे जो कि हमारे ऊपर दिए गए हैं, जैसे कि Dharsana Satyagraha हुआ था, इसके बारे में हम लोग ज़रा डिटेल में देख लेते हैं।
तो we have already discussed about that, लेकिन खैर चलिए इसको फटाफट, अ, गो थ्रू कर लेते हैं। Dharsana was a protest against the British salt tax in colonial India following the conclusion of salt march. एक सेकेंड यार, गड़बड़ हो गया, ठीक है। Salt march to Dandi, Mahatma Gandhi choose a non violent raid of the Dharsana salt work in Gujarat. The next protest against British rule, hundreds of satyagrahi beaten by soldiers under British command at Dharsana and this ensuing publicly. अब इस तरीके से क्या हुआ कि जो हमारी ये इंडियन स्ट्रगल थी वो अब वर्ल्ड वाइड इसकी फेम हो गई थी कि इंडिया में देखिए इस तरीके की जो है वो एक्सप्लॉयटेशन, इस तरीके की क्रूरपना, क्रुएल्टी, इस तरीके से वायलेंस किए जा रहे हैं अगेंस्ट द इंडियन पीपल। तो कहीं ना कहीं एक दबाव भी बन रहा था। दूसरी चीज़ क्या थी कि 1919 के दौरान में जब 1919 के दौरान में जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ था तो अल्टीमेटली एक पीस ऑर्गेनाइजेशन बना दिया गया था जो बेसिकली पीसफुल काम के लिए काम कर रही थी, जस्ट लाइक यूएन जो है ये भी पीसफुल वर्क के लिए काम कर रही थी। वो बात दूसरी है कि इन्होंने कुछ कर नहीं पाया, लेकिन फिर भी एक वर्ल्ड पे प्रेशर तो ज़रूर बना दिया था। और इसी वर्ल्ड पर प्रेशर का ही नतीजा था कि इंडिया में भी अब चीज़ें देखी जा रही थी कि आखिर में कॉलोनियल गवर्नमेंट क्या कर रही है। और इस तरीके से जो वेब मिलर थे इन्होंने भी अच्छा खासा जो है वो, अ, इस, इस न्यूज़ को जो है वो कवर किया था। The march went ahead as planned. Abbas Tyabji ultimately इन्होंने क्या है कि, अ, मतलब, अ, पास ऑन कर गए थे, बल्कि मतलब अरेस्ट हो गई थी इनकी भी। Both were arrested before reaching Dharsana and sentence to 3 month in the prison. After their arrest peaceful agitation continued under leadership of Sarojini Naidu and Maulana Azad. यहाँ पर इनके जो गांधी जी के लड़के थे मनीलाल, वो भी आ गए थे। कुछ कांग्रेस लीडर्स ने यहाँ पर गांधी जी के प्रमोशन ऑफ वुमेन को लेकर के डिसएग्री कहा कि नहीं, नहीं करना चाहिए, लेकिन खैर फिर भी it, it was good और इनफैक्ट कहीं ना कहीं ये इक्वालिटी को ही दिखाता है। Hundreds of the Indian National Congress volunteer started marching towards the site of Dharsana salt work. Several times Naidu and the satyagrahis approach the salt work, लेकिन अल्टीमेटली जो होता है पुलिस ने इनको वापस कर दिया था और इस तरीके से जो है इनके ऊपर में लाठीचार्ज हुआ और बाद में अरेस्ट कर ली गई थी। तो ये थी हमारी Salt Satyagraha के बारे में। हमारा जो नेक्स्ट डिस्कशन होगा वो हम लोग करेंगे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को लेकर के। We are not including here because, uh, round table अपने आप में जो होता है एक बहुत बड़ा एक, um, इवेंट है और राउंड टेबल के बारे में हमें कई सारी चीज़ें डिस्कस करनी है। तो नेक्स्ट सेशन में हम लोग बात करेंगे तीनों जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज हुए थे, पूना पैक्ट के बारे में बात करेंगे, गांधी इरविन के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था उसको भी बात करेंगे, और फिर 1937 में प्रोविंशियल इलेक्शंस हुए थे उसके भी बारे में बात करेंगे। फिर हमारे पास आ जाएगी जो क्रिप्स मिशन है, अगस्त रिजोल्यूशन इन सब के बारे में, तो इन सबको भी सेपरेटली एक वीडियो में देख लेंगे ताकि जो भी डाउट है, क्योंकि देखिए there are 4 main agreements, जैसे कि एक है अगस्त रिजोल्यूशन, क्रिप्स मिशन, फिर आपका दिस, um, वेवेल प्लान और फिर अल्टीमेटली कैबिनेट मिशन। इन चारों को लेकर के एस्पिरेंट्स में जनरली बहुत ज़्यादा डाउट बना रहता है, तो इस वजह से इसको सेपरेटली एक वीडियो में देख लेंगे ताकि सारे डाउट्स का क्लियरेंस हो जाएगा। It will take near about two videos. एक वीडियो में हम लोग बातें करेंगे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में और फिर अल्टीमेटली एक वीडियो में हम लोग अच्छा तीन वीडियो लगेंगे, एक में हम लोग बात करेंगे जितने भी पैक्ट्स हैं, पूना पैक्ट, जितने भी this Wavell plan, cabinet mission, ये सब, और लास्ट में एक वीडियो रहेगी जहां पर क्विट इंडिया मूवमेंट और इंडिया को आज़ाद करा देंगे हम लोग। So it will take three more videos and then आपकी जो Modern History है वो कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, किसी को कोई डाउट रहेगा तो अपने डाउट को आप ईमेल या फिर टेलीग्राम करके पूछ सकते हैं। दोनों चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ पर जा करके आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा पीडीएफ को एक्सेस करने के लिए, मटेरियल को एक्सेस करने के लिए आपको मेंबरशिप लेनी होगी। यूट्यूब पर gs मेंबरशिप लेकर के आप इन सारे मटेरियल्स को एक्सेस कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.